हेलो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आपके अपने नीलेश के साथ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अगले मॉडल वर्ब की, जो है मे। मे से किस प्रकार के सेंटेंस बनते हैं, इसका क्या यूज़ है, इसी को हम देखेंगे आज की इस वीडियो में। परंतु जो लोग नए हैं उन्हें बता दूं कि मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट पर पावरफुल स्पोकन इंग्लिश कोर्स 2017 जो मैं अभी बना रहा हूं वर्तमान में, वह अवेलेबल है और पुराने कोर्स के वीडियो भी अवेलेबल हैं, जिसे आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और इस कोर्स को घर बैठे आसानी से बिना पैसे खर्च किए देख सकते हैं। मेरे नए भी नए कोर्स के वीडियो भी आपको मिल जाएंगे, तो प्लीज़ इन्हें सीक्वेंस से देखें ताकि स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीज़ें बिल्कुल आसानी से समझ में आए। और चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन पर क्लिक ज़रूर करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो आपको मिलते रहें। पसंद आए तो लाइक कमेंट्स करें, कमेंट ज़रूर करें ताकि मुझे आइडिया लगे कि आपको किस प्रकार के वीडियो चाहिए। सो आइए शुरू करते हैं। मे, जो हमारा आज का मॉडल वर्ब है, उच्चारण भी है मे, क्लियर। तो मे से जो वाक्य रचना होगी या मॉडल की जो वाक्य रचना है वो सेम होगी कैन कुड की जैसे ही। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर मे, फिर वर्ब की first form, then other words. फिर से एक बार, ओके, थोड़ा जल्दी हो गया। वाक्य रचना सेम होगी, सब्जेक्ट, मे, वर्ब की first form, then other words. जैसे सेम होगी मॉडल की, सभी की सेम होती है। जो मॉडल हम यूज़ कर रहे हैं वो चेंज होते जाएगा। जैसे कैन कुड पहले यूज़ किया, अब हम यूज़ कर रहे हैं मे। बाकी सब सेम है, सब्जेक्ट है, वर्ब है की फर्स्ट फॉर्म ही है और अदर वर्ड्स है। तब हम आते हैं यूज नंबर फर्स्ट पर कि मे का आखिर यूज़ है क्या। तो मे का फर्स्ट यूज़ है वर्तमान में किसी चीज़ के होने की संभावना को बताने के लिए मे से वाक्य बनाते हैं। मतलब वर्तमान में, मतलब अभी किसी चीज़ के होने की संभावना, संभावना तो क्लियर है क्योंकि हमने कैन और कुड से भी संभावना को ही बताया था, तो मे का भी यही यूज़ करते हैं बताने के लिए, हम के मे से वाक्य बनाते हैं। तो फिर वही बात कि हम कैन से भी संभावना बताते हैं, कुड से भी संभावना बताते हैं और मे से भी संभावना बताते हैं। तो इंग्लिश में ये अलग अलग मॉडल एक ही चीज़ को करते हैं। हाँ बिल्कुल सही, कैन से भी संभावना, कुड से भी संभावना और मे से भी संभावना। और आगे पढ़ेंगे माइट, उससे भी हम संभावना ही बताते हैं।
परंतु इनका जो कम है संभावना की परसेंटेज का है। सिंपल समझे तो कैन से मतलब 99 परसेंट। यदि हम कुड की बोल रहे हैं तो कुड से बोलेंगे हम 70, 60 से 80 परसेंट, और मे से बोलेंगे तो 50 परसेंट। मे से यदि हम बोलते हैं संभावना को, एक्चुअली मे का केवल यूज़ हम केवल संभावना बताने के लिए ही करते हैं। मे का यूज़ हम केवल संभावना बताने के लिए ही करते हैं, जबकि कैन और कुड का यूज़ हम संभावना बताने के लिए भी करते हैं और क्या कर सकते हैं या क्या कर सकते थे, क्या कर सकते हैं और क्या कर सकते थे, यह भी हम कैन कुड से बताते हैं। मगर मे का यूज़ केवल हम संभावना बताने के लिए करते हैं। और मे की संभावना बताने की परसेंटेज होगा वो होगा फिफ्टी परसेंट। मतलब यदि हम मे से सेंटेंस बोल रहे हैं तो काम हो भी सकता है और वह काम नहीं भी हो सकता है। इसी को हम आगे सेंटेंस से एग्जांपल से क्लियर करेंगे। क्लियर? तो पहली चीज़ वर्तमान में संभावना बताना है किसी चीज़ के होने की, ये होगी या नहीं होगी, तब हम मे का यूज़ करते हैं। जैसे भारत मैच जीत सकता है तो संभावना यदि 50 परसेंट है, जीत भी सकता है, नहीं भी जीत सकता है, तब हम बोलेंगे sentence India may win the match, India may win the match. यदि 100 परसेंट है कि दो तीन ओवर लगे हैं या दस पंद्रह ओवर बचे हैं और तीस पचास रन बनाने हैं, मतलब हंड्रेड परसेंट संभावना है कि जीत ही रही है इंडिया, तब हम बोलेंगे कि India can win the match. ठीक, थोड़ी सी और कम संभावना है कि दस पंद्रह ओवर बचे हैं और सौ डेढ़ सौ रन बनाना है, सौ रन बनाना है समझ लो पंद्रह ओवर में सौ रन, तब जीत भी सकती है नहीं भी जीत सकती है, तब हम बोलेंगे कि India could win the match. यदि बोलते हैं कि India could win the match मतलब संभावना थोड़ी सी कम है। यदि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, जीत भी सकती है नहीं भी जीत सकती है, तब हम बोलेंगे India may win the match. I think तीनों का क्रम समझ में आ गया। सबसे अधिक संभावना नाइन्टी से हंड्रेड परसेंट, नाइन्टी से नाइन्टी परसेंट तो कैन, सिक्सटी से एट्टी परसेंट या थोड़ा ऊपर तो कुड, फिफ्टी परसेंट के आसपास तो मे, और बहुत ही कम तो माइट, जो हम आगे देखेंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। वह घर पर हो सकता है, तो संभावना कितनी हुई? यस, फिफ्टी परसेंट, मतलब हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, फिफ्टी फिफ्टी खाइए कि नहीं। हम्म। तो सेंटेंस होगा he may be at home.
नेक्स्ट, मैं गाड़ी सुधार सकता हूँ, मतलब सिंपल हुआ तो सुधार लूँगा, नहीं तो नहीं सुधरेगी, ऐसा आपको अंदाज़ा लगाना है। I may repair bike, I may repair bike. किसी ने बोला कि आई मे रिपेयर बाइक, मतलब आपको समझ जाना है कि इससे सुधरेगी तो सुधारेगा, नहीं तो नहीं सुधरेगी, पक्का नहीं है, मतलब इसको ढंग से सुधारते नहीं आता है। यदि सामने वाले ने बोला कि I can repair this bike, मतलब वो निश्चित रूप से बोलता है कि मैं सुधार ही दूँगा। क्लियर? आपको क्या समझना है कि वह बाइक सुधार ही देगा। चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल, राज आज स्कूल आ सकता है। Raj may come to school today. Train समय पर आ सकती है, मतलब आ भी सकती है, नहीं भी आ सकती है। Train may come on time. तुम फिसल सकते हो, तुम फिसल सकते हो। You may slip. तुम्हें चोट लग सकती है। You may get hurt. तुम्हें चोट लग सकती है। You may get hurt. वह रानी हो सकती है, कि शायद वह रानी है, ध्यान से देखा नहीं, ऐसा सेंटेंस में कहने का मतलब है। सी मे बी क्वीन। यह सस्ता हो सकता है। It may be cheap. Cheap means सस्ता, और वर्ब है यहाँ पर बी, बी मीन्स होना। मुझे यह नौकरी मिल सकती है, मिल भी सकती है, नहीं भी मिल सकती। So I may get this job, I may get this job. Fifty fifty. यह टूट सकता है। It may break. किसी वस्तु की बात करें इसलिए सब्जेक्ट में यहाँ पर इट है, और टूट सकता है पॉसिबिलिटी है, और टूट भी सकता है, नहीं भी टूट सकता है, तो मे से किसी चीज़ की होने की संभावना है तब हम मे से ही बोलेंगे सेंटेंस। ऐसा हो सकता है, it may be. यह बहुत ही अधिक बोला जाने वाला सेंटेंस है। It may be, ऐसा ही हो, it may be, ऐसा हो सकता है, it may be. अब हम देखेंगे नेगेटिव सेंटेंस, और नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए मे के बाद नॉट लगाते हैं, मतलब वही कि मॉडल के बाद नॉट लगाना है भाई, तो मे के बाद नॉट हम लगाएँगे। वह पास नहीं हो सकता, ही मे not pass.
वह यह नहीं जानती है। शायद मुझे ऐसा लगता है कि वह नहीं जानती है, तो she may not know this, she may no, she may not know this. वह समय पर नहीं पहुँच सकते हैं, सॉरी, हम समय पर नहीं पहुँच सकते हैं। We may not reach on time, we may not reach on time, हम समय पर नहीं पहुँच सकते हैं। तुम इसे हल नहीं कर सकते हो, शायद तुम इसे हल नहीं कर सकते हैं। जब भी शायद वाली कंडीशन आएगी तब हम मे से सेंटेंस बोलेंगे। You may not solve it, you may not solve it, या इट के बजाय दिस। तुम सर को नहीं बता सकते हो, क्योंकि तुमने बताया तो तुम्हें भी डांट पड़ेगी। You may not tell to sir. Raj यह आज नहीं कर सकता है। Raj may not do this today. Raj यह नहीं कर सकता है आज। Raj may not do this today. ना यूज नंबर टू, मे का पहला यूज देखा जिसमें हम संभावना बताते थे किसी चीज़ के होने की, हो सकती है या नहीं हो सकती है, तब हम मे का यूज़ करते हैं। यूज नंबर टू, किसी से विनती या अनुमति लेने के लिए हम मे का यूज़ करते हैं। तो देखिए, मे सबसे पोलाइट या विनम्र मॉडल माना जाता है किसी से रिक्वेस्ट करने के लिए, विनती करने के लिए कि क्या मैं यह कर लूँ, क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ, क्या मैं जा सकता हूँ। क्लियर? तो मे का सबसे यूज़ किया जाता है। कैन और कुड, तो कैन तो श्योरिटी अधिक होती है कैन में, पोलाइट या विनम्र नहीं माना जाता है, इसलिए आप मे का ही यूज़ करें रिक्वेस्ट करने के लिए। और मे के जो रिक्वेस्ट वाले सेंटेंस हैं वो होते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस या क्वेश्चंस। जो मे के जो क्वेश्चंस फॉर्म होते हैं या क्वेश्चंस बनते हैं वो रिक्वेस्ट वाले सेंटेंस होते हैं। तो जिसकी रिक्वेस्ट की वाक्य रचना होगी या इंट्रोगेटिव सेंटेंस जो बोलेंगे मे के, वो उसमें सबसे पहले हम मे बोलेंगे, मतलब मॉडल सामने, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और फिर other words. Clear? May सेंटेंस चालू होगा, फिर सब्जेक्ट, वर्ब की first form, then other words. या ये कहें कि मे पहले बोलेंगे और सब्जेक्ट बाद में, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म अदर वर्ड्स आएगा या लास्ट में। तो इंटरोगेटिव सेंटेंस, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, जो कि हमें नर्सरी से ही सिखा देते हैं, भले मैं न पढ़ाया हो, मॉडल नहीं पढ़ाया हो, मगर ये सेंटेंस हमें पहले ही सिखा देते हैं कि मैं आई कम इन सर, क्लियर? तो मे से ही होता है क्योंकि मे रिक्वेस्ट होती है। सेंटेंस होगा may I come in sir, ठीक, या जिसलिए हम पूछ रहे हैं लास्ट में नाम बोल देंगे। क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? तो ये रिक्वेस्ट है सामने वाले से। May I sit here. क्या मैं यह ले सकता हूँ? क्या मैं ले लूँ? May I take this. क्या मैं एक फ़ोन कर सकता हूँ? May I make a phone call please. तो आप प्लीज़ भी बोल सकते हैं ताकि और अधिक इंप्रेशन पड़े सामने वाले पे। क्या मैं यह देख सकता हूँ? May I see this, या please may I see this, ऐसा भी हम कह सकते हैं। क्या मैं रोहन से बात कर सकता हूँ? किसी को फ़ोन लगाया या किसी और को कह रहा है कि क्या मैं रोहन से बात कर लूँ? सो बोलेंगे इंग्लिश में may I talk to mister Rohan, या मैं बोलना चाहता हूँ कि क्या मैं मैनेजर से बात कर सकता हूँ या बॉस से बात कर सकता हूँ? सो हम कहेंगे may I talk to boss, may I talk to manager, या may I talk to doctor, इस टाइप से हम बोल सकते हैं। टू के बाद जिससे भी बात करना चाहते हैं उसको हम अदर वर्ड्स में बोल सकते हैं। क्या मैं जा सकता हूँ? किसी के जाने के लिए पूछ रहे हैं हम, बॉस वगैरह है या किसी और बड़े लोग जो बैठे हैं साथ में, तब हम बोलेंगे मे आई गो या may I go please, may I go now please. अब जा सकता हूँ, अभी जा सकता हूँ, तो now word हम यूज़ कर सकते हैं, may I go now please. क्या मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? तो आपने देखा होगा कस्टमर केयर में may I help you, railway station पर सुना ही होगा may I help you attention please, याद आया? सो ये सेंटेंस भी मैं कही है कि मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? May you help me. तो मे you help me यदि बोलते हैं, मतलब यदि आपकी इच्छा हो, संभव हो तो आप मदद कर सकते हो, नहीं तो कोई ज़रूरी या ज़बरदस्ती नहीं है। मगर यदि हम कैन से बोलते हैं कि कैन यू हेल्प मी, तो हम निश्चित रूप से पूछते हैं, एक जोर दे के पूछते हैं कि आप निश्चित रूप से हमारी मदद कर पाओगे या नहीं। क्लियर है?
अब मे के ही इंट्रोगेटिव सेंटेंस या क्वेश्चंस जिसमें हम पॉसिबिलिटी के बारे में बात करें, संभावना। एग्जाम्पल, क्या वह यह कर सकता है? संभावना है, क्या कर लेगा या नहीं कर लेगा, हो भी सकता है। May he do this, may he do this. क्या वह आज आ सकती है? May she come today, may she come today. क्या वह आ सकती है? संभावना है ही, परंतु फिफ्टी परसेंट है कि आ सकती है या नहीं आ सकती, हम पूछ रहे हैं। क्या सर तुम्हें एक चांस दे सकते हैं? May sir give you a chance. क्या यह हो सकता है? मे इट बी, जैसे हमने इट मे बी, तो उसका क्या ये हो सकता है? संभावना तो कम है। क्या पुलिस चोर को पकड़ सकती है? May police catch thief, may police catch thief. So I hope, मैं आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। यदि नहीं लगा तो क्या नहीं लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और मेरे साथ सीखते रहें। लाइक करें, करें, कमेंट्स करें क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन पर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो आपको मिलते रहे, बिल्कुल ना छूटे। यदि आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो। Thank you, good bye.